गंगा के किनारे और निर्णे नहीं वो पाराता है कि व्यासासन पर कौन बैठे जो सभी प्रशनों के जवाब दे सके और सुन्दर भवान की व्याख्यान सुना सके लेकिन नग नवस्ता में विच्रन करते हुए सुग्दे वो स्वामी कहीं से आनिकले अचानक और बिना किसी के इजाजत के बिना किसी के और देखे हुए और व्यासासन के उपर आसीन हो गए चड़ गए पैट गए परिक्षित महाराज ने और सभी रिशिमुनियों ने वहाँ पर वेदव्याजी भी मौझूद थे सब ने जुक करके उनको प्रणाम किया इस स्वयम भगवान के 24 अवतारों में एक अवतार गिने जाते हैं पूर्ण प्रकाष्ट सुग्दे गोस्वामी जी महाराज परिक्षित महाराज ने घुटने टेक करके हाथ जोड़कर प्रार्थना की कि हे राजन मेरा एर्दय कहता है आप मेरे सभी प्रशनों का जवाब दे सकेंगे लेकिन मेरे दो ही प्रशन है उनका मुझे जवाब दीजिए पहला प्रशन है कि मरणसन अवस्था में पड़े हुए व्यक्ति को क्या करना चाहिए क्या करता भी है उसके जो मरण सहिया पर पड़ा है अब मरेगा एक गंटे मरेगा आदा गंटे मरेगा चार गंटे मरेगा कल मरेगा मरण सहिया पर है उसके क्या करते भी हैं? उसको क्या करना चाहिए? और दूसरा प्रशन है जो इस जीवन में आनंद पूर्वक जीना चाहे उसके क्या करते भी हैं? सुखदेगो स्वामी ने दोनों ही प्रशनों को एक ही जवाब में गिरा दिया उनका जवाब था कि जो मरना सन्ना उस्ता में पढ़ा है उसको भगवान का नाम इस्मरन करना चाहिए भगवान स्री कृष्ण का चिंतन करना चाहिए उनका मनन करना चाहिए उनका नाम जब करन चाहिए उनको याद करना चाहिए और शरी त्यागना चाहिए उसकी परमगति हो जाती है प्रिक्षित और जो जीवन में आनंदित रहना चाहता है सुखी रहना चाहता है और जीवन के बाद भी वह आनंद में प्रवेश्ट करना चाहता है उसे भी भवाण सरी कृष्ण का ही भजन कीर्टन करना चाहिए बगवान की सेवा करनी चाहिए अब जानंती इमाम मूढ़ा बगवान सरी कृष्ण स्वयम कह रहे है कि ये मूर्छित लोग मुझे नहीं जानते कोई भूत प्रितों की चक्कर में पड़ा हुआ है कोई देवी देवताओं की चक्कर में पड़ा हुआ है कोई निरहकार में अभ्यास कर रहा है कोई संसार में अभ्यास कर रहा है कोई करोड़पती बनने का अभ्यास कर रहा है कोई हीरो बनने का अभ्यास कर रहा है मूवीज में जाकर फिल्मों में जाकर हीरो बनेगा कोई अपनी शरीर को फैला रहा है कुस्ति लड़ने के लिए बॉक्सिंग करने के लिए कोई स्मार्ट चोर बनना चाता है पापुलर डकेट बनना चाता है कोई पापुलर सीट पर बैठना चाता है कोई मान पृतिष्ठा में लगा हुआ है भगवान को जानने के लिए फुर्षत किसको है अब जानन्ति इमाम उमूधा ये मूर्क लोग मुझ परमीश्वर को पर्मानंद स्वरूप को नहीं पहचानते मेरी तर आने का प्रियास नहीं करते और मैं मनुष्य के शरीर में होने के कारण मनुष्य जैसा इस स्वरूप मेरा है जैसा कि मैंने कहा कि भगवान का परम स्वरूप गोपाल का है गोपाल गौले का जैसे गौले का वेश होता है हलके फुलके वस्त्र कमर में काच्छनी हाथ में लकुटी हाथ में कमर में बंसी मुरली वेणू मोर पे मयूर पंक सिर के उपर सुन्दर कमल दल जैसे नेत्र परम सुन्दर नेत्र जिनके हैं ऐसा कोई परम पुरुश है हो कृष्ण है जिनके नेत्रों में करुणा की सागर लहर आ रहे हैं दया की सागर लहर आ रहे हैं प्रेम की बाढ़ आ रही है ज्वार भाटा प्रेम की लहरे उठ रही है प्रेम स्वरूप आ है ऐसे नेत्र एद ऐसे सीतलता प्रदान करने वाले नेत्र आनंद प्रदान करने वाले नेत्र भगवायन सरी कर्शन के हैं, परम पुरुष्ट के हैं, पुरसुत्तम के हैं, लिक्न उनका शरीर मनुष्ट का जैसा है, उनकी अतिक्रपा है कि हमको उन्होंने मनुष्ट जैसा शरीर बनाया और दिया भी, फिर भी हम अवागे हैं, जो उस पुरुषुत्तम को नहीं पहचानते हैं, जो हमारा असली पिता है, जिनके हम अंश हैं, संतान हैं, जीसस क्या कहते हैं, जीसस कहते हैं, दी होल वर्ल्ड इस वन फैमिली, ओस भगवान की परिवार है, सारा, वासुदेव कुटंब सर्वम, सभी वासुदेव भगवान का, वासुदेव स्री कृष्ण का कुटंब है, लेकिन एहंकार, यह स्विकार करना नहीं चाहता, कि अनंत ब्रह्मांडो को कंट्रोल करने वाला, एक देव की पुत्र हो सकता है, यह यह शुदा के आंगन में, गैंद को मचलने वाला, कोई सावला बालक हो सकता है, परम भावम एजानंतो मम भूत महीश्वरम, भगवान कहते हैं कि मेरा जो श्री विग्र है, यह महाईश्वर का विग्र है, मेरा जो भाव है, जो इरदे में भाव उठते हैं, वो परम भाव है, सुप्रीम कॉंश्यस्थनेस, हमारे इरदे में भाव कितने उठते हाथ रखे देखेंगे तो मालूम चलेगा, यह मनी काम करता है 24 गंटे भूत की तरह, मन के अंदर भाव नहीं उठते विचार उठते, मन के अंदर ही संसार है, संसार शुरू ही मन से होता है, मन के अंदर भीचार उठते हैं, यह कर लों, वो कर लों, उसे तोड़ दूँ, इसे पोड़ दूँ, इसे खड़ा कर दूँ, इसे मार दूँ, इसे जिला दूँ, ऐसा बन जाओं ऐसा बन जाओं सारे मन के विचार है भाव नहीं भाव तो एड़दे से प्रगट होते हैं इन भाव का भी स्वरूप है बुरे भाव प्रगट हो जाएं तो तुम्हारी गति खराब हो जाती है बुरे भाव जब प्रगट होते हैं तब आदमी यहाँ पर आकर के कुछ भी उल्टे सीधे काम करता है भारत में भी करता है भारत से आकर भी करता है यहाँ पर आकर के बड़ी बड़े श्टॉर खोलता है माल चलाता है शुपर मार्केट खोलता है और बीफ बेशता है सभी तरह का मीट बेशता है भारत में अच्छा था हो वह खेती करता था और पर्चुनी की दुकान करता था सुन्दर दुकान थी कोई कपड़े की दुकान थी किसी के जूते की दुकान थी वह ठीक था यह डॉलर का लालच आडर देता है कि कल इतना पॉंड भी फलाना दो सो पॉंड पांच सो पॉंड सुपर मार्केट चलाता हूँ वो कहता है कि कल आठ गाएं काटकर मुझे लाना आठ गाएं के एत्या करना मुझे लाना काटकर मैं बेच्छुँगा डॉलर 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 इकटें हो जाएंगे नोट भर जाएंगे मेरे तिजौरियों में मैं धना डो जाओंगा फिर यहां भी दिखलाओंगा बड़ी-बड़ी कारों में गूमके और एरोपिलेनों मोड के भारत वालों को दिखलाओंगा कि मैं कौन हूं यह एहंकार भरा मनश अपनी मानप्रतिष्टा के कारण अपनी इंद्रियत रप्ती के कारण अपनी भोग विलाशों के कारण अपने एहंकार को फुलाने के कारण सब कुछ भूल जाता है फिर भगवान उसको कहां से याद आएंगे भगवान को याद करने के लिए तो कुछ तो आपके पास पवित्र शरीर चाहिए पवित्र आसन चाहिए पवित्र घर चाहिए पवित्र किचिन चाहिए पवित्र मन चाहिए पवित्र विचार चाहिए पवित्र भावना होनी चाहिए आपके इर्दमे तब जाके थोड़ा आप बगवान की और आँखे खोलते हो या चलने लगते हो कही है या बगवान की विंडो आपकी और खुलती है बुरे विचारों में कुछ नहीं होता बुरे विचारों में तो बुरे काम होते है बुरे भाव उठे तो बुरे काम होते है कुब भाव उठे तो बुरे काम होते है नहीं सुभाव उठनी चाहिए सुभाव आत्मा का भाव सुभावी नाम शब्द दिया है आपका ओरिजिनल सुभाव आत्मा सुरूप से जो सुभाव है आत्मा का सुभाव है उस परमीश्वर को प्रसंद करना शुद्ध कारी करना पापकारियों से बचना धर्म कारी करना पुर्ण कारी करना यह आत्मा का स्वभाव है भगवान की सेवा करना भगवान की सेवा भगवान सर्वत्र हैं आप थोड़ा सीखो तो कि भगवान की सेवा कैसे होती है आपके पड़ोस में कोई भूका बैठा है परिवार में अन्न नहीं है खाने को और आपके पास धन है और अन्न भी है क्या आप मदद नहीं कर सकते क्या उस उन लोगों में आप परमीश्वर को नहीं देख सकते उन लोगों के इरदे में बैठे परमात्मा को नहीं देख सकते उनकी मदद करनी चाहिए मदद सब तो बनाया है लिए उनकी सेवा करनी चाहिए सर्वदैन फूल से मीठी बानी से नज़्दीक बैठ करके पानी पिला करके किसी भी रूप से जहां भी आप सेवा करते हैं वो भगवान की सेवा है कि बगवान सर्वत्र व्यापत है पेड़ों में भी किसी पौदे को आपके घर में पौदे होते हैं उनको टाइम टू टाइम जल पिलाते हैं वो भी भगवान की सेवा है अपने बच्चों को निलाते हैं, निखारते हैं सुलाते हैं खिलाते हैं पिलाते हैं स्कूल बेजते हैं यह बगवान की सेवा है लिए बगवान को जान लो तब बगवान की सेवा है यही जाना कि यह मेरा बेटार मैं इसका बाप इसको पड़ा लिखा के बड़ा बनाऊंगा तो बगवान को आप नहीं पहचाने कभी भी ए पेड पौदों के इर्दे में भी भवान बिरास्ते हैं। किसी पौदे के पास भी आप किसी कीडे को भी मारो, तो साइन्टिस्ट ने प्रूप किया है कि वो पौदा काप जाता है। हालांकि पौदे को आपने नुक्सा नहीं पहुचाया। पौदे के नज़्दीक में एक कीडे को मारा, तो भी वो पौदा काप जाता है। वहां भी भाव हैं, वहां भी विचार हैं। ये तमाम सरश्टी लैवद हैं। जहां कोई मर रहा है, वहां कुछ हमारा मर रहा है। इसको जानने के लिए आपकी भावना में शुद्धता चाहिए। और भावना में शुद्धता तभी आती है, तब हम शुद्ध कारियों में उत्रें। शुद्ध शास्त्रों को पढ़ें। शुद्ध के साथ बैठें, उठें। तब आपकी भावना शुद्ध होती है उस परमेश्वर की सेवा है शुद्ध की सेवा करना शुद्धम शर्णम गच्चामी उस शुद्ध की शर्णम जाओ बुद्धम शर्णम गच्चामी उस बुद्धिमान की शर्णम जाओ जिसको परम ज्यान है दम्मम शरणम गच्छामी उद्धर्म की शरणम जाओ द्धर्म क्या है आपकी आत्मा का स्वभावी धर्म है आपकी आत्मा का जो ओरिजिनल स्वभाव पेम स्वरूपा ज्ञान स्वरूपा आनंद स्वरूपा क्षमा स्वरूपा दया स्वरूपा जो ओरिजिनल नेचर है आत्मा की उसकी शर्ण में जाओ ये contaminated consciousness लेकर के संसार में दुख पा रहे हो बार-बार जनमते हो मरते हो बीमारियों में सड़ते हो गड़ते हो अपमानित होते हो साड़ा कोड़ा करकट इखटा करते हो फिर त्याक के जाना भी पड़ता है इसको लिए उसकी शर्ण माने से आपकी अदोगती नहीं होती आप नीचे को नहीं गिरते हैं आप उपर को चड़ते हैं उपर को चड़ते हैं आप आनंद की और चड़ते हैं ग्यान की और चड़ते हैं सच पूछो तो आप उस असली समराट की सीट को प्राप्त करने के लिए चड हैं जिसको परंप काहा है जिसको काहा है जीस को अजरामर काहा है वयकुंट जगत सं你好 है जहां आप परमानदफ अनलंद की खोज में यह कलिक क मिलन कनेश्टर की टुकडंत में आनद मिलता है ते राउस्ष वर्योश हो या एरोपलेन हो या कुछ लेक्सस हो मर्शुरीज हो नहीं इनमें आनंद नहीं मिलता इनका इस्तेमाल करो लिए उस पर्मानंद को ना भूलो उस परमीश्वर को ना भूलो परमीश्वर की सेवा करने से आपको सुख मिलेगा परमीश्वर की सेवा से बंचित हो जाने से आपको दुख मिलेंगे कलिश मिलेंगे भटकोगे फसे रहोगे दल दल में जनम मरन जराब्यादी जनम मरन जराब्यादी यह चक्कर लगते रहेंगे आप बार-बार-बार-बार-बार-बार-बार कर्मों से गिर जाओगे तो अपनी कर्मों की अपनी भावना से आगे जाती है भावना गंदी है मलीन है तो मलीन इस्थान में जाके जन्म लेती है कौंशियसनेस को निखारना चाहिए शुद्ध करना चाहिए हमारी भावना शुद्ध होनी चाहिए प्यूरिफाई यौर कौंशियसनेस बाई चांटिंग भगवान का भगवान की कथा सुनने से आपको लाब मिलता है एरिंग मेडिटिशन स्तरवन कला जो है एक ध्यान की कला है और सबसे प्रथम और टॉप कला है कि एक मात्र भगवान की कथा वारता गलोरिफिकेशन कीर्तन सुनते सुनते आप भगवान की प्रेमी बन जाते हैं भगवान को प्राप्त कर लेते हैं सुनते सुनते सरवनम कीर्तनम विश्नो इस्मर्णम पादसेवनम अर्चनम वंदनम दाश्यम साख्यम आत्मिन वेदनम इनमें से कोई व्यक्ति एक को भी पूरी तरह से साध ले तो भगवान को प्राप्त कर लेता है व्यकुंट को प्राप्त कर लेता है परम आनंद को प्राप्त इटर्नल आनंद को प्राप्त कर लेता है इटर्नल पीस सदेव उसके पास होता है सरवणम सुनना कीर्टनम भगवान को गलोरिफाई करना कीर्टन करना उसका भगवान का सरवत्र वो है फूलों में कलियों में कोईलों में चिडियों में बाजों में सिंगों में हिरणों में